Welcome back guys, आज का वीडियो काफी ज्यादा खास होने वाला है। हम लोग मिस्टीरियस पिरामिड के अंदर आ चुके हैं। ओके, यहाँ पर तो बीच में लावा है, उस तरफ जाएंगे कैसे? इस डोर को ओपन करते हैं, क्या पता इसके अंदर हमें कुछ देखने को मिल जाए। ओके, अंदर एक रूम है, यहाँ चेस्ट है, चेकआउट करते हैं। और यहाँ पर दो ब्लॉक मिला है, साथ में एक लीवर मिला है। इस लीवर को हम लोग क्या करेंगे, उस ब्लॉक पर अच्छी तरीके से प्लेस करेंगे। ये क्या, अंदर से डीमन बाहर आया, जल्दी से भागना पड़ेगा। इसे क्लोज करते हैं, ब्लॉक लगा देता हूं ताकि डीमन डोर डिस्ट्रॉय करके बाहर ना आ सके। इसे मैं एलेक्स को देता हूं फटाफट से। ऑलराइट, एलेक्स को मैं जल्दी से देता हूं। एलेक्स को मैंने दे दिया। अब इसे ये क्या करेगा, सामने वाले ब्लॉक पर अच्छी तरीके से ड्रॉप कर देगा। उसके बाद रास्ता बन जाएगा। देख सकते हो रास्ता बन चुका है। अब हम लोग सामने की तरफ जा सकते हैं बिना किसी दिक्कत के। तो चलो फटाफट चलते हैं डोर ओपन करके। ऑलराइट, यहाँ का एरिया पूरी तरीके से अजीब लग रहा है। यहाँ पूरा का पूरा नेदर ब्लॉक से भरा हुआ है। मुझे लगता है पोर्टल एक्टिवेट करके हमें यहाँ से जा सकते हैं आगे की ओर। ऑलराइट, फ्लिंट भी मिल चुका है, एलेक्स के पास फ्लिंट था। इसे हम लोग पोर्टल एक्टिवेट करेंगे। तो फटाफट से एक्टिवेट करते, एक्टिवेट भी कर दिया। अब हम सब क्या करेंगे, इसी पोर्टल के अंदर चलते हैं, थोड़ा वेट कर लेंगे। और हम लोग आ चुके हैं नेदर के अंदर। और ये कौन सा जगह है, मुझे इसके बारे में कुछ भी आइडिया नहीं है। मुझे इस जगह को अच्छी तरीके से एक्सप्लोर करना होगा, उसके बाद हमें पता चल जाएगा। यहाँ एक कैरेक्टर है, एक काम करता हूँ इसे बाहर निकाल देता हूँ, क्या पता ये मेरी मदद कर दे, क्योंकि हम लोग आए हैं मिस्टीरियस चीज़ ढूंढने के लिए और हम लोग अभी पिरामिड के अंदर हैं। थोड़ा वेट कर लेंगे। ऑलराइट, ये कैरेक्टर बाहर आ चुकी है। चलो ठीक है, तो देखता हूँ किस तरीके से ये मेरी मदद करेगी। लेकिन नहीं, ये तो क्रिएचर है, ये ग्रेनी है। ये ग्रेनी काफ़ी खतरनाक है, जितना हो सके इस ग्रेनी से दूरी बना के रखना होगा। ये क्या, इस ग्रेनी ने एलेक्स को अपने अंदर समा लिया है। मुझे पता नहीं एलेक्स किल हो चुकी है या फिर नहीं। नीचे जंप कर दे फटाफट से। जंप कर चुके हैं, नीचे वाटर हमें डैमेज नहीं पड़ेगा। थोड़ा वेट कर लेंगे। काफ़ी तेज़ तरीके से नीचे की ओर स्क्रॉल हो रहे हैं कि हम लोग वाटर के अंदर हैं। ऑल राइट, देख रहे हो हम लोग पहुंचने वाले हैं नीचे की ओर। थोड़ा वेट करेंगे और हम लोग सेफली तरीके से पहुंच चुके हैं। मेरे पीछे पीछे ग्रेनी भी आती होगी, इससे पहले कि मुझ तक पहुंच के मुझे किल करे, हमें कोई ना कोई रास्ता ढूंढना पड़ेगा। यहाँ एक और कैरेक्टर है, इसे भी हम लोग क्या करेंगे, आज़ाद करवा देते हैं। क्या पता ये मेरी मदद कर दे। पिछला बार जिसे हमने आज़ाद कराया वो तो ग्रेनी निकली। I hope ये कोई भी क्रिएचर ना हो तो सबसे अच्छी बात होगी। ऑल राइट, ये कैरेक्टर बाहर आ चुका है और ये कोई भी क्रिएचर नहीं है क्योंकि ये मुझसे आगे आगे निकल गया है। चलो ठीक है, देखता हूँ ये किस तरीके से मेरी मदद करेगा। थोड़ा वेट करते हैं, ये क्या करने वाला है मुझे कुछ भी आइडिया नहीं है। इसने मुझे बो दिया है, लेकिन एरो भी तो चाहिए।
ओके, काफ़ी सारा एरो दे दिया, सामने से ग्रेनी आ चुकी है। हम सब मिलकर क्या करेंगे, इस पर अटैक कर देंगे ताकि ग्रेनी इस तरफ नहीं आ सके। हम लोग उसी तरफ जाएंगे, लेकिन सबसे पहले मुझे ग्रेनी को यहाँ से कहीं और भगाना होगा। चलो ठीक है, मैं इसे काफ़ी अच्छा खासा डैमेज दे दिया और इसने हमारे लिए रास्ता खुद ब खुद बना दिया। हम लोग भी उसी तरफ चलेंगे, तो चलो फटाफट चलते हैं, क्योंकि इस कैरेक्टर ने बोला है उस तरफ कोई मिस्टीरियस चीज़ हमें देखने को मिलेगा। तो चलो फटाफट चलते हैं और हम लोग काफ़ी तेज़ तरीके से जा रहे हैं। ऑलराइट, सोचना पड़ेगा अब हम लोग क्या कर सकते हैं। अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं करा होगा तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पर सेट कर लेना। अब हमें सोचना पड़ेगा कि अब हम लोग क्या कर सकते हैं। इसके ऊपर चलते हैं और हम लोग काफ़ी तेज़ तरीके से ऊपर आ चुके हैं और अब देखना यह है हम लोग क्या कर सकते हैं। नीचे चलते फटाफट से और हम लोग नीचे भी आ चुके हैं, लेकिन ये क्या नूब जैसे लेडर पर चढ़ने का प्रयास किया, लेडर ही डिस्ट्रॉय हो गया। हमें किसी और लेडर से जाना होगा, ढूंढना पड़ेगा कहाँ वो लेडर है। और राइट, इस तरफ चलते साइड से, यहाँ से रास्ता बना हुआ है और हम लोग काफ़ी तेज़ तरीके से यहाँ आ चुके हैं। सामने एक कैरेक्टर देख सकते हो, स्पॉन्ज बॉय का कुछ लेके भाग रहा है और स्पॉन्ज बॉय ने उसे किल कर दिया, लेकिन स्पॉन्ज बॉय ने मुझे देख लिया। अब मुझे भागना पड़ेगा। ये स्पॉन्ज बॉय काफ़ी डेंजरस है, देख रहे हो, इसके शकल से ही लग रहा है ये पूरा का पूरा म्यूटेंट स्पॉन्ज बॉय है। इससे पहले कि ये मुझ तक पहुँचे, हमें इससे दूर निकल जाना है। देखता हूँ वो कैरेक्टर उसे रोक पाएगा या फिर नहीं। मुझे नहीं लगता स्पॉन्ज बॉय को वो कैरेक्टर रोक पाएगा जिसे हम लोगों ने प्रिजन से आज़ाद करवाया था। अंदर चलते हैं। ऑल राइट, इसके बाद मुझे सामने की तरफ जाना होगा। यहाँ भी आगे सेफली तरीके से सामने का ब्लॉक डिस्ट्रॉय करते हैं ताकि ये जो स्पॉन्ज बॉय इस तरफ ना आ सके। माइंस लगा दिया है, जैसे डिस्ट्रॉय होगा स्पॉन्ज बॉय भी लावा के अंदर गिर जाएगा। थोड़ा वेट कर लेते हैं और ये फट गया और ये स्पॉन्ज बॉय सीधा लावा के अंदर गिर चुका है। अब ये बच नहीं सकता, ये किल हो जाएगा। अब हम लोग सेफली तरीके से निकल जाएंगे। ग्रेनी को किल करने का भी मुझे कोई ना कोई जुगाड़ ढूंढना होगा और अभी तक मुझे कोई भी जुगाड़ नहीं मिला है। लीडर की मदद से सीधा इसके ऊपर आ चुके हैं। सामने ग्रेनी है, देख सकते हो। इसे मैं फिर से एरो मारता हूँ, लेकिन मुझे पता है एरो का इस पर कोई भी असर नहीं होता है, बस थोड़ा सा डैमेज पड़ता है और ज़्यादा असर नहीं होता। और हम लोग सेफली तरीके से इस तरफ जंप करके आ चुके हैं। ओके, इस तरफ पोर्टल है सामने की तरफ और सीधा चलेंगे पोर्टल के अंदर, लेकिन वेट, ग्रेनी आ रही है तो ग्रेनी को मैं यहाँ से भगाने का प्रयास करता हूँ, लेकिन मुझे नहीं लगता एरो से ग्रेनी रुकने वाली है, इसीलिए जितना जल्दी हो सके हमें यहाँ से निकल जाना होगा। चलते फटाफट से। देख सकते हो ग्रेनी पूरा ब्लॉक डिस्ट्रॉय करके मेरी ओर बढ़ रही है, तो मेरे पास कोई रास्ता नहीं है, सीधा चलेंगे। पोर्टल में भी आ चुके हैं, थोड़ा वेट करेंगे और हम लोग इस तरफ बाहर आ चुके हैं।
सामने किसी का हाउस है, यहाँ कोई ना कोई कैरेक्टर ज़रूर होगा। I hope वो मेरी मदद करे। ऑल राइट, डोर ओपन करवाना होगा, तो देखते हैं क्या होगा। अंदर एक कैरेक्टर है, डोर ओपन करेगी। चलो ठीक है, इससे मदद मांगते हैं। ये मेरी मदद करने के लिए तैयार हो चुकी है, देखता हूँ क्या करेगी। ग्रेनी आ चुकी है, उस पर स्प्लैश पोशन करने लगी और इसे ट्री बना दिया। कमाल कर दिया। मुझे लगा था ये कैरेक्टर कुछ नहीं कर पाएगी, लेकिन इसने कमाल कर दिया। ग्रेनी पर स्प्लैश पोशन करके उसे निर्जीव ट्री बना दिया। आज रात हम लोग यहीं सोएंगे, अब जो भी होगा कल सुबह देखा जाएगा। मैंने डोर भी पूरा का पूरा क्लोज भी कर दिया है और इसने मेरे खाने के लिए केक भी रख दिया है। और राइट, सोने के लिए बेड भी लगा होगा, तो चलो फटाफट चलते हैं। और यहाँ पर देख सकते हो बेड लगा है, नूब तो पहले ही आकर सो गया है, तो हम लोग भी सो जाते हैं। अब जो भी होगा कल सुबह देखा जाएगा, तो फटाफट सो जाते हैं। और कुछ घंटे के लिए तो हमें सोना ही पड़ेगा। और काफ़ी घंटे सोने के बाद देखता हूँ क्या होने वाला है। सीन शिफ्ट कहीं पर होने वाला है, किस पर सीन शिफ्ट होगा मुझे नहीं पता, थोड़ा वेट करेंगे। इसी कैरेक्टर पर सीन शिफ्ट हुआ है, लेकिन ये क्या, ये तो ग्रेनी निकली। मुझे लगा था ये नॉर्मल कैरेक्टर है, लेकिन ये तो विच है। ओके, मतलब मिस्टेक से ग्रेनी निकल गया, ये विच है। और इस विच ने ग्रेनी को फिर से अच्छा कर दिया, मतलब ट्री बना दिया था, लेकिन अब इस विच ने ग्रेनी को पूरा का पूरा अच्छा कर दिया और ग्रेनी ने विच को बदले में डायमंड भी दिया। आगे चलते हैं। अब मुझे जल्दी से उठना होगा क्योंकि मुझे पता है यहाँ कुछ ही देर में ग्रेनी पहुँचने वाली है। तो हम लोग जाग चुके हैं, चलते फटाफट से नीचे की ओर, संभल के जाना होगा। सामने देख सकते हो ग्रेनी ने अपना तहलका मचाना शुरू कर दिया है। अब मुझे किसी और रास्ते से निकलना होगा। विंडो से बाहर निकलते हैं, जंप करते हैं नीचे, जंप किया सेफली तरीके से। अब हमें यहाँ से निकलना होगा। ओके, सामने टनल है, तो मेरे पास कोई रास्ता नहीं है, तो मुझे इसी टनल में जाना होगा। हम लोग इस टनल में आ चुके हैं, लेकिन ये क्या, ये टनल तो बिग साइज का है ही नहीं, ये तो पूरा का पूरा स्मॉल साइज का है। अब हम लोग कैसे बचेंगे? ब-, बचने के लिए स्टोन ब्लॉक प्लेस कर दिया, लेकिन ग्रेनी ने स्टोन ब्लॉक को डिस्ट्रॉय कर दिया। अब नूब ने डायमंड का लोभ दिया ग्रेनी को, लेकिन मुझे नहीं लगता मानेगी। लेकिन ग्रेनी डायमंड लेने के लिए तैयार नहीं है, नूब को किल कर दिया। अब ये मुझे किल करेगी और मुझे समझ नहीं आ रहा मैं कैसे बचूंगा। कुछ हो रहा है यहाँ पे, क्या हो रहा है देखता हूँ, क्या ये क्या हो रहा है। ओके, ग्रेनी के अंदर जो हमारा फ्रेंड था यानी कि एलेक्स है, उसने ग्रेनी को किल कर दिया।